गर्मियों का सीजन है और इस सीजन में सभी को ठंडा ठंडा ड्रिंक पीने का मन करता है तो चलिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दो तरह का समर ड्रिंक जिसे आप पी कर पूरे दिन भर इनरजेटिक फिल कीजिएगा और ये पीने में टेस्टी भी है तो चलिए इसकी रेसेपी देख लेते हैं उससे पहले यदि आप मेरी चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक उसके जो भी प्वशेड ऑ में लुमूफ कर दिया है और इसके बाद हम इन सबही चोटेशन के वाटरमेलन के उसको अधैर में डाल कर इसे पीस लेग हैं तो यह मैं सभी वाटरमेलन को इसमें डाल देती हूं अभी हम इसमें एट कर देंगे चीनी यहां मैं तीन बड़े चमच चीनी का यूज कर रही हूँ आप अपने एकॉर्डिंग कम या ज्यादा मीठा रख सकते हैं इसमें डाल देंगे नीम्बू का रस यूज कर रही हूँ इससे खटा फ्लेबर आएगा और इसमें अब हम डाल देंगे कुछ पुदीने के पत्ते इससे फ्लेवर बढ़ियां आता है तो इसे जरूर आप डाले और इसके बाद हम इसका जूस तैयार करेंगे यहां मैंने वाटर मेलन को पीस करके रेडी कर लिया है इसमें कुछ रेश से रह जाते है या वाटर मेलन का जो बीज बगारा है वो रह गया है तो इसे हम छनी की मदद से छान लेंगे यहां मैं एक छन्नी ली हूँ और इसे हम छान लेंगे यहां मैं एक ग्लास में इसे छान लेती हूँ वाटर मिलन को पीछने के लिए हमने पानी का बिल्कुल यूज नहीं किया है क्योंकि वाटर मिलन में औरेटी बहुत जादा पानी होता है तो चलिए अब हम इसे सर्फ कर लेते हैं, सर्फ करने के लिए यहां हमने लिया है एक ग्लास, और इस ग्लास में हम कुछ आइस क्यूब डाल देंगे, और लीजिए हमारा थंडा-थंडा water melon juice जो है ready है, इसे हम इसमें डाल लेंगे, और इसे हमने गार्निश किया है, कुछ बच्चे लोग पी लेते हैं तो लीजिए बढ़िया सा वाटर मिलन जूस घर में बना सकते हैं बहुत ही इजी है बनाना यह है यह हैल्दी के साथ साथ टेस्टी भी होता है तो बच्चे बढ़े इसे अराम से पी सकते हैं तो आप भी रेसिपी को जरूर बनाईए दूसरा जो हमारा समर ट्रिंक है वो है सत्तू का सरवत तो यहां मैंने एक बूल में सत्तू लिया है चना को रोस्ट करके उसे पाउडर के रूप में तयार किया जाता है और यह जो सरवत है वो बिहार का फेमस सरवत है वैसे तो बिहार में कई तरह से सरवत बनाया जाते हैं सत्तू का और नमकीन मीठा बहुत तरह से सरवत बनाया जाते हैं तो आज मैं आपक यहां मैं एक ग्लास पानी डाल देती हूं इसमें उसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच सद्दू और यह जो सर्वत है ना बहुत ही इनर्जेटिक फील करवाता है आप यदि सुबह सुबह एक ग्लास इस सर्वत को पी लें तो आपको पूरी दिन भर के लिए बहुत ही इनर्जेटिक फील करेंगे यहां मैं ले रही हूं दो बड़े चम्मच चीनी आप अपने कोडिंग कम या ज्यादा मीठा रख सकते हैं उसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच सत्दू का पाउडर तो यहां यदि आप गारहा पसंद करते हैं सत्दू का सर्वत पीना तो उसमें तीन चम्मच लेकिन मैं आज पतला बना रही हूं तो मैंने दो चम्मच ही सत्दू का यहां यूज किया है उसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच नीवू का रस तो इसे जो सर्वत है न बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा खटा खटा फ्लेवर आएगा इससे तिहां चीनी अच्छे से घूलना जाये तब तक हम इसे मिक्स करेंगे लीजिए अभी ये अष्य से मिक्स हो चुका है और चीनी भी घुल गया है इसे हम सर्व करेंगे तो उसके लिए एक घ्लास लेंगे तो देखिए अभी जो है हमारा सर्वत बिल्कुल रेडी है यहां मैंने एक ग्लास लिया है और इस ग्लास में हम डाल देंगे कुछ आइस क्यूब क्योंकि बीना आइस क्यूब के तो सर्बत का मजा ही नहीं आता है तो हम इस आइस क्यूब को इस ग्लास के अंदर डाल देंगे और इस सर्बत को हम इस ग्लास में डाल देंगे और इसके उपर हम स्प्रिंकल करेंगे रोस्टेज जीरा पावदर इससे फ्लेवर बढ़िया आएगा तो बस थोड़ा सा जीरा पावडर स्प्रिंकल कर दीजिए और इसमें हम सैट में लगा देंगे एक लेमन स्लाइस निम्बू का स्लाइस और पुदीने के पते से इसे हम गार्णिश करेंगे तो लीजिए बढ़िया सा ठंडा ठंडा इनर्जेटिक सद्दू का सर्वर रेडी है कर्मियों की सीजन में सुबस वाप एक गलास पी लीजिए और पूरे दिन भर के लिए बहुत ही इनर्जेटिक फिल कीजिएगा तो मेरी रेसिपी आज की अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजिए सबस्क्राइब कीजिए और ज्यादा ज्यादा फैमिली फ्रेंड को शेयर कीजिए फिर मिलेंगे किसी और रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर बाब आई